Uttarakhand की राजनीति में अचानक से आया उबाल शांत पड़ चुका है। पिछले 4 दिनों के भीतर Congress BJP दोनों ही पार्टियों में बगावत का बड़ा बवंडर उठा था, लेकिन दोनों ही पार्टियों ने नुकसान होने से खुद को बचा लिया। Congress ने जैसे Harish Rawat को मना लिया तो BJP ने भी 24 घंटे के अंदर harak singh rawat की नाराजगी दूर कर दी।
नाराजगी से लेकर इस्तीफे तक की खबरों के बीच harak singh rawat का एक दिन में हृदय परिवर्तन हो गया। करीब 24 घंटे बाद वो सामने आए जब शनिवार शाम सीएम पुष्कर सिंह धामी से मिलने पहुंचे और जब मीडिया से बातचीत करने आए तो सारी नाराजगी जैसे दूर हो गई। सीएम को छोटा भाई बताने लगे, बताते बताते भावुक भी हो गए।
तो निश्चित रूप से पुष्कर धामी मेरे छोटे भाई हैं और मेरे उनसे आज से संबंध नहीं है, पुराने संबंध है। मेरे पिछले 30-35 सालों से पुष्कर धामी जब बच्चा था, उनकी शादी हुई, तभी मैं उनके साथ गया हूँ और मेरे उनसे संबंध है।
आप सर मंत्री जी भावुक नजर आ रहे हैं, बातें साफ तौर पर बता रहे हैं।
मैं निश्चित रूप से पुष्कर भाई मेरा छोटा भाई है, उनसे मेरी कोई नाराज़गी नहीं।
दरअसल अपने क्षेत्र कोटद्वार में मेडिकल कॉलेज बनाने के प्रस्ताव को मंजूरी नहीं मिलने से harak singh rawat नाराज हुए थे, लेकिन 24 घंटे के भीतर पार्टी एक्टिव हो गई। उन्हें सीएम से मीटिंग का बुलावा भेजा गया और सीएम आवास पर मुख्यमंत्री और harak singh rawat के साथ कई बड़े नेताओं की मौजूदगी में बैठक हुई। मेडिकल कॉलेज बनाने पर आश्वासन दिया गया और harak singh rawat सारी नाराजगी भूल गए।
जी ने मुझसे वायदा आश्वासन दिया है और ये आज उन्होंने निर्णय लिया है कि कोटद्वार मेडिकल कॉलेज बनाया जाएगा, कि कोटद्वार मेडिकल कॉलेज के लिए प्रथम किस्त के रूप में 25 करोड़ रुपए अवमुक्त किया जाएगा।
अब जब पार्टी ने रूठे harak singh rawat को चुनावों से पहले मना लिया है तो पार्टी का कॉन्फिडेंस हाई हो गया है और उसी कॉन्फिडेंस में प्रदेश अध्यक्ष ने हरक के नाराज होने और मीडिया की खबरों को ही बेबुनियाद बता दिया। लेकिन नाराजगी भूल चुके harak singh rawat खुद ये बताना नहीं भूल रहे कि हाँ, वो बहुत ज्यादा नाराज थे।
harak singh rawat जी का ना कुछ हुआ, कल जिस तरह मीडिया में चला उसमें कोई सच्चाई नहीं थी। harak singh rawat जी बिल्कुल एकदम ठीक है। थोड़ा अपने क्षेत्र को लेकर उन्होंने मेडिकल कॉलेज के लिए कहा था, उसमें कोई दिक्कत नहीं है।
जब मेरी बात नहीं सुनी गई तो मैंने नाराज़गी व्यक्त करके मैं कैबिनेट छोड़ के चला गया और बहुत मैं नाराज़ था ये सोच के कि मैंने एक बात कही कि भले ही मैं कोटद्वार से चुनाव लड़ूं या न लड़ूं, ये एक अलग विषय है, लेकिन कोई भी चुनाव लड़े, हम जनता से जब वायदा करते हैं तो उसको पूरा होना चाहिए।
जाहिर है harak singh rawat की नाराजगी की खबर सही थी। खबर तो ये भी थी कि कोटद्वार मेडिकल कॉलेज के अलावा भी उनके नाराज होने की कई वजहें थीं। तो क्या ये मान लिया जाए कि harak singh rawat अब पूरी तरह मान गए हैं या फिर चुनाव से पहले बगावती मूड दिखाएंगे?
ABP news आपको रखे आगे।